Hello everyone, welcome to this new learning video. तो आज के इस वीडियो में हम क्रैंक बार और टॉप एक्स्ट्रा बार क्यों देते हैं one way और two way slab में, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। मैंने पिछली बार वीडियो बनाया था जिसमें हमने one way slab और two way slab क्या होता है इसके बारे में डिस्कस किया था। तो उस उसमें मैंने बताया नहीं था कि इसमें किस लिए टॉप एक्स्ट्रा बार क्यों यूज़ करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम टॉप एक्स्ट्रा बार क्यों यूज़ करते हैं इसके बारे में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो पहले हम क्रैंक बार किस लिए प्रोवाइड किया जाता है इसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे एक बीम है और इस तरफ भी एक बीम है। तो ये दोनों सपोर्ट के पास यहाँ पर इस यहाँ पे एक हमारा एक नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट होता है और इस तरफ ये नेगेटिव मोमेंट होता है और सेंटर में हमारा पॉजिटिव मोमेंट होता है। तो उसको रेजिस्ट करने के लिए, नेगेटिव मोमेंट को रेजिस्ट करने के लिए हम क्रैंक बार्स प्रोवाइड करते हैं और इस तरफ भी हम नेगेटिव मोमेंट को रेजिस्ट करने के लिए हम क्रैंक बार प्रोवाइड करते हैं। तो अब हम एक्स्ट्रा बार किस लिए दिया जाता है तो इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले मैं आपको एक्स्ट्रा बार कहाँ पे देते हैं इसको मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा ये क्रैंक ये क्रैंक बार है और इसके बीच में ये एक्स्ट्रा बार है। तो अगला यहाँ पे हमारा ये क्रैंक बार है। तो इसके बाद हमारा एक एक्स्ट्रा बार है, ये कटा हुआ है, वहाँ से एल बाई फोर से हमने ये प्रोवाइड किया है, यहाँ तक आता है हमारा ये एक्स्ट्रा बार। और इसके बाद यहाँ पे तो अल्टरनेटिव वे में हम क्रैंक बार प्रोवाइड करते हैं, मैंने पिछली बताया था। तो अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि यहाँ पे क्यों एक्स्ट्रा बार हम प्रोवाइड करते हैं। तो मैं आपको अभी एक्स्ट्रा बार्स किस लिए प्रोवाइड किया जाता है दिखा देता हूँ। सपोर्ट पे किस लिए प्रोवाइड किया जाता है एक्स्ट्रा बार्स, तो आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमारा ये क्रैंक बार है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये हमारा एक क्रैंक बार है और इस तरह भी एक क्रैंक बार है। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो गया पाँच इंच, तो इस तरफ से यहाँ तक हो गया हमारा पाँच इंच। तो दोनों क्रैंक बार के बीच में वाला डिस्टेंस हो जाता है दस इंच। तो आपको मैं दिखा देता हूँ दस इंच ये हमारा ये दोनों क्रैंक बार के डिस्टेंस। तो यहाँ पे तो खाली रह जाएगा, तो इसको खाली रहने के कारण हमें ये एक्स्ट्रा बार देना पड़ता है और यहाँ पे फेलियर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं सपोर्ट पे। तो ज़्यादा फेलियर होने के चांसेस हमारा सपोर्ट के पास होता है, तो इसलिए हम जो भी खाली जगह बच जाती है दोनों क्रैंक के बीच में हमें एक्स्ट्रा बार हम प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये एक रीज़न होता है यहाँ पे एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करने का। तो आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस, इस वीडियो को लाइक कीजिए, तो आपको इसी तरह के लर्निंग वीडियो मिलते रहेंगे। Thank you for watching.